1960s में चाइना का सबसे बड़ा फेलियर, Mao Zedong का The Great Leap Forward, जिसकी वजहा से लाखों चाइनीज की डेथ हुई. दोस्तों, अपने इस फेलियर को कंसील करने के लिए, Mao Zedong ने 1962 में इंडिया को इन्वेट किया और अकसाई चिन पर कबजा कर लिया. आज भी ऐसी ही सिटुएशन बनती हुई नजर आ रही है. चाइना में आइफून फैक्टरी में रीसेंट प्रोटेस्ट्स, चाइना का एकनॉमिक स्लोडाउन, चाइनीज वेक्सीन का फेलियर, और जीरो कोविट पॉलिसी से चाइनीज लोग अपनी कम्यूनिस्ट नॉन डेमोक्राटिक गॉवर्मेंट के खिलाफ हैं. तो दोस्तों इन मुद्दों से लोगों का फोकस भटकानी के लिए और उनका सपोर्ट जीतने के लिए जी जिंग पिंग या तो ताइवान को इन्वेड कर सकते हैं या इंडिया के साथ LAC के अलॉंग एक और ट्रांस्क्रेशन. लेकिन इंडिया की स्ट्रेटेजिक ऑटोनोमी इस केस में इंडिया को भारी पर सकती हैं. तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है और अगर आप इस वीडियो पर कमेंट करते हैं तो निक्स्ट पार्ट इस वीडियो का हम लॉंच कर देंगे.